दोस्तों, अगर आप fronx गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ उन सभी SHOWROOM ACCESSORIES के लिए जो कि आप उसमें लगवा सकते हैं। आपके टेस्ट के हिसाब से डेफिनेटली ACCESSORIES डिफरेंट होंगी, लेकिन मैं आपको एक ओवरऑल ओवरव्यू दूंगा कि भैया कौन सी ACCESSORIES हैं जो आपको SHOWROOM से अवेलेबल हो रही हैं और कौन सी आपके लिए लगवाना ज़्यादा बेहतर हो सकता है। उसके अलावा मैं आपको कुछ अपने पर्सपेक्टिव से भी ये बताऊंगा कि मेरे ख्याल से कौन सी ACCESSORIES हैं जिसमें सिर्फ आपका खर्चा हो रहा है, उसमें आपका कोई भी बेनिफिट नहीं हो रहा, और सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी ACCESSORIES के बारे में भी बताऊंगा। तो ओवर एंड ऑल आप इस वीडियो से काफी कुछ समझ पाओगे और ये अंदाजा लगा पाओगे कि कितने पैसे की ACCESSORIES आपको लेनी चाहिए। अब अगर आज की डेट में आप SHOWROOM से कोटेशन बनवाने जाते हो गाड़ी की, तो वहां पर वो कहते हैं कि तीस हजार रुपए की ACCESSORIES इसमें है आपकी कोटेशन में, जिसमें से आप जितने की लोगे उतने की आप लगवा सकते हो और बाकी पैसा जो है वो रिड्यूस हो जाएगा। कभी भी ऐसा मत करना कि अगर वो कहें कि तीस हजार की ACCESSORIES आपको लेनी ही लेनी पड़ेंगी। अगर आप पंद्रह की लेते हो तो पंद्रह कम हो जाएंगे। मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बनाई थी कि अगर आप fronx गाड़ी लेते हो तो कम से कम में सस्ते सस्ते में बेस्ट डील आप कैसे उसके लिए अचीव कर सकते हो। इसके अलावा fronx के ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, सबके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब शुरुआत करते हैं वीडियो की दोस्तों। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर आप देखोगे तो गाड़ी में एक वीलॉक्स कलेक्शन करके यहाँ पर दिया गया है, जिसमें कि बहुत सारी चीजें इंक्लूडेड हैं, जिसकी जो टोटल कॉस्ट है वो अलग अलग कलेक्शन की अलग अलग है। अल्फा जीटा की जो कॉस्ट है वो उनतीस हजार नौ सौ रुपए है। उसके अलावा सीट कवर्स के साथ में उसकी जो कॉस्ट है वो छब्बीस हजार नौ सौ है। तो उसके अंदर मतलब एक पूरा का पूरा पैकेज बना के मारुति ने प्रेजेंट किया है और उसके अंदर क्या क्या चीजें आपको देखने को मिल जाती हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो इसमें ORVM के कवर आ जाते हैं, हेडलैम्प गार्निश आ जाती है, डोर वाइजर आ जाते हैं जो कि प्रीमियम वाले नहीं है, बॉडी साइड मोल्डिंग आ जाती है, red inserts, front under body spoiler आ जाता है, साइड अंडर बॉडी स्पॉइलर आ जाता है, रियर अंडर बॉडी स्पॉइलर आ जाता है और उसके साथ साथ front and rear bumper paint garnish आ जाता है, cross country red dash finish के सीट कवर आ जाते हैं, रेड डैश डिजाइनर मैट आ जाते हैं और प्रोटेक्टिव डोर स्टील गार्ड आ जाता है। अब दोस्तों बात ये आती है कि क्या ये जो वीलॉक्स कलेक्शन है ये आपको लगवाना चाहिए या नहीं लगवाना चाहिए। तो देखो दोस्तों बात ऐसी है कि इसमें बहुत सारे ना कॉस्मेटिक चीजें हैं, मतलब रेड इंसर्ट्स, गार्निश वाली चीजें ज्यादा हैं, बस एक जो काम की चीज है वो थोड़ी बहुत आप कह सकते हो आपके सीट कवर्स हो जाएंगे, आपके मैट हो जाएंगे और आपका स्टील गार्ड हो जाएगा। ठीक है, तो ये काम की चीज है। बाकी सारी चीजें जो है वो शो ऑफ वाली चीजें हैं। फिर भी डोर वाइजर एक काम की चीज है, बट रेड इंसर्ट्स वगैरह अगर आपको ठीक लगता है तो आप इसको लगवा सकते हो, नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हो, वीलॉक्स कलेक्शन को आप अवॉइड कर सकते हो। उसके बाद में बात कर लेते हैं आगे आने वाली ACCESSORIES के बारे में। तो एक एक करके मैं आपको सारी की सारी बताता हूँ बताता हूँ कि वो आपके लिए ठीक है कि नहीं। जैसे कि वीलॉक्स कलेक्शन में आपको कुछ गार्निश इंसर्ट्स वगैरह देखने को मिलते हैं। इसी तरीके से फ्रंट अंडर बॉडी स्पॉइलर आता है ग्रे कलर का, जो कि दो हजार नब्बे रुपए का है। और यहाँ पर जब आपको अपनी गाड़ी को स्पोर्टी बनाना है तो ऐसी बहुत सारी ACCESSORIES हैं जो आपकी गाड़ी को एक स्पोर्टी लुक एंड फील और एक अच्छा लुक एंड फील प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, मैं सारी वो ACCESSORIES आपको एक बार में बता देता हूँ। जैसे फ्रंट अंडर बॉडी स्पॉइलर हो गया, साइड अंडर बॉडी स्पॉइलर हो गया, रियर अंडर बॉडी स्पॉइलर हो गया, उसके साथ साथ body side moulding garnish insert हो गया, रियर स्पॉइलर एक्सटेंडर हो गया, ठीक है। तो ये सारी की सारी कुछ ऐसी चीजें हैं जिसमें कि आपकी गाड़ी को बस एक लुक एंड फील मिलेगी। इसके साथ साथ फ्रंट बम्पर एज गार्निश हो गया, पेंटेड गार्निश हो गया, रियर बम्पर पेंटेड गार्निश हो गया, बैक डोर गार्निश आ जाती है जो कि क्रोम की एक स्ट्रिप आती है, व्हील आर्च गार्निश यानी कि व्हील के जहाँ पे आर्चेज होते हैं ब्लैक वाले, तो व्हील के ऊपर वहां पर एक रेड इंसर्ट के साथ आपको देखने को मिल जाता है। हेडलैम्प में एक गार्निश है तो वहां पर क्रोम की स्ट्रिप लग जाती है। फ्रंट ग्रिल में गार्निश है तो वहां पर आपका एक रेड इंसर्ट आपकी फ्रंट ग्रिल में आ जाता है। ओआरवीएम के कवर हो गए। तो ये सारी वो चीजें हैं। अगर अंदर की बात करें तो यहाँ पर आपको इंटीरियर स्टाइलिंग किट भी आती है जिसमें कि कार्बन फाइबर किट होती है, उसमें आपकी कार्बन फाइबर जो है वो कई जगह पे अप्लाई हो जाएगी। तो ये वो सारी चीजें हैं जिससे कि आप जो है अपनी गाड़ी को थोड़ा बेहतर लुक एंड फील प्रोवाइड कर सकते हैं। देखो दोस्तों, मेरे हिसाब से आपको इनकी जरूरत नहीं है। अगर आप फिर भी चाहते हैं कि आपको थोड़ी सी गाड़ी एक स्पोर्टी लुक प्रोवाइड करे, एक थोड़ा सा एनहेंस्ड लुक प्रोवाइड करे as compare to normal Fronx, तो आप इनके लिए जा सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद में बढ़ते हैं आगे और आने वाली ACCESSORIES के लिए। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं मशीन फिनिश्ड एलॉय व्हील, यानी कि जो आपके टॉप वेरिएंट में आते हैं जो कि छत्तीस हजार सात सौ साठ रुपए के हैं। अब ये डिपेंड आप पे करता है, अगर आप इसका बेस वेरिएंट सिग्मा वेरिएंट ले रहे हैं तो आप इनके लिए जा सकते हैं। उसके अलावा जो आपके डेल्टा प्लस में एलॉय व्हील्स आते हैं पेंटेड ब्लैक, वो आपके आते हैं चौंतीस हजार सात सौ साठ रुपए के, जो कि ब्लैक कलर में पेंटेड होते हैं और वो डुअल टोन नहीं होते हैं, डायमंड कट नहीं होते हैं। तो ये सिर्फ एलिजिबल है आपके सिग्मा वेरिएंट के लिए या फिर डेल्टा वेरिएंट के लिए। अगर आपको डेल्टा प्लस वेरिएंट लेना है या फिर आप, मैं ये कहूंगा कि अगर आपको डेल्टा वेरिएंट लेना है तो आप चालीस हजार रुपए और दीजिए, और आपको जहां चालीस हजार रुपए आप दे रहे हो आपको एलईडी डीआरएल भी मिल रहा है, एलईडी हेडलैम्प भी मिल रहा है, ऑटो हेडलैम्प भी मिल रहा है और एलॉय व्हील भी मिल रहे हैं जो कि ऑलरेडी चौंतीस हजार सात सौ साठ के हैं, तो आपकी वो कॉस्ट वहां पर वसूल हो ही जा रही है। तो ये दोनों चीजें आपकी सिर्फ एलिजिबल हैं बेस वेरिएंट यानी कि सिग्मा वेरिएंट के लिए, ठीक है। उसके बाद में एक चीज और है जो सिग्मा वेरिएंट के लिए है एलिजिबल, जिसमें कि आपके सिर्फ स्टील रिम्स आते हैं सिग्मा वेरिएंट में, व्हील कवर आते हैं तेईस सौ साठ रुपए के, ये सही है, आप इसको लगवा सकते हैं, ठीक है, ये वैल्यू फॉर मनी है। उसके बाद में अगर मैं बात करूं प्रीमियम बॉडी कवर तीन हजार नब्बे रुपए का है, कोई सेंस नहीं है इसको लगवाने की, सिंपल सा कवर होता है, ये फट भी बहुत आराम से जाता है, तो आप बाहर मार्केट से बारह तेरह सौ रुपए में अच्छी क्वालिटी का कवर ले सकते हैं। फ्रंट बम्पर गार्निश वर्निश वो सब हो चुका है। इसके बाद में अगर मैं बात करूं आपसे, प्रीमियम डोर वाइजर आता है और डोर वाइजर आता है। अगर आपको चाहिए थोड़ी सी क्रोम की स्ट्रिप हो उसमें तो प्रीमियम वाला ले लो, इक्कीस सौ नब्बे रुपए का है, हालांकि कॉस्ट थोड़ी सी ज्यादा है, लगभग तेरह चौदह सौ रुपए आसपास होनी चाहिए थी। और जो डोर वाइजर है वो आपका नॉर्मल वाला पंद्रह सौ नब्बे रुपए का है, तो ये ठीक है, ठीक है। उसके बाद में बात कर लेते हैं, यहाँ पर रियर कैमरा देखने को मिल जाता है आपका और फ्रंट पार्किंग असिस्ट सिस्टम, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अगर डेल्टा लो या डेल्टा प्लस लो आपको रियर पार्किंग कैमरा नहीं देखने को मिलता। तो रियर व्यू कैमरा सही है, लेकिन इसकी जो कॉस्ट है वो है छह हजार नौ सौ नब्बे। सिर्फ एक वायरिंग करने के और एक लेंस लगाने के कैमरे का, उसकी क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि भैया सात हजार रुपए की वर्थ है कि नहीं। फ्रंट पार्किंग असिस्ट सिस्टम बहुत अच्छी चीज है, दोनों चीजें गाड़ी में होनी चाहिए, नहीं तो गाड़ी पीछे से तो बच जाती है लेकिन आगे से कई बार वो लगने का डर रहता है, खासकर उनके लिए जो नया नया ड्राइव करते हैं उस गाड़ी को। तो, तो इस गाड़ी के मैं आपको इस पे ऊपर अगर डिस्काउंट मिलता है, खासकर ध्यान देना अगर एलॉय व्हील्स के ऊपर डिस्काउंट मिलता है तो ठीक है, और इसके साथ साथ ऐसी बड़ी बड़ी चीजों पे आप डिस्काउंट ले लेना दस से पंद्रह परसेंट का, तो आपका पैसा ज्यादा अच्छे से यूटिलाइज होगा। नहीं तो एक बार पता करना बाहर, अगर अच्छा अच्छी क्वालिटी का कैमरा आपको इससे कम में मिल जाए तो ज्यादा बेहतर आपके लिए डील रहेगी, लेकिन उसमें आपका वारंटी वॉइड होने का चक्कर रहता है, तो कोशिश करना कि शोरूम से ही कुछ अच्छा सा इसमें डिस्काउंट मिल जाए। उसके बाद में आता है प्रीमियम स्टीयरिंग व्हील कवर, जो कि एक अच्छी चीज है और पाँच सौ दस रुपए का है। ये प्योर वैल्यू फॉर मनी चीज है, इसको मत छोड़ना, ये शोरूम से ही लगवा लेना। ये स्टिचिंग वाला लगाते हैं तो बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है। ऑल वेदर थ्री डी मैट दो हजार नौ सौ नब्बे रुपए का, ये भी सही है, इसमें भी अच्छी क्वालिटी आएगी आपकी। और रेड डैश डिजाइनर मैट आपका इक्कीस से पचास रुपए का है, तो ये भी बढ़िया है, ये भी आपका वैल्यू फॉर मनी चीज है, ठीक है। उसके बाद में आता है इल्यूमिनेटेड डोर स्टील गार्ड, जो कि दो हजार नौ सौ नब्बे रुपए का है। मुझे नहीं लगता इसकी कोई जरूरत है, ना ये पैसा इसमें सही है देना। जो दूसरा है प्रोटेक्टिव डोर स्टील गार्ड अठारह सौ नब्बे रुपए का, ये ठीक है, इससे आपके दरवाजे वगैरह की जो वो होते हैं शूज वगैरह से बचा रहता है, थोड़ा सा वहां पर रस्टिंग वगैरह नहीं आती है, थोड़ा प्रोटेक्टेड रहता है, तो वो ठीक है। वायरलेस मोबाइल चार्जर नौ हजार तीन सौ नब्बे रुपए का है, मेरे ख्याल से बिल्कुल बेकार है। हर किसी के पास आईफोन या फिर ऐसे फोन नहीं होते जो कि पीछे से चार्ज होते हैं, जो कि वायरलेसली चार्ज हो सकते हैं, तो इसकी कोई जरूरत मेरे को नहीं लगती है। किसी के पास गाड़ी के वेरिएंट में आता है तो ठीक है, नहीं तो नहीं है। थ्री डी बूट मैट अट्ठारह सौ नब्बे रुपए का है, अच्छी चीज है। जब भी आप कभी कुछ प्लांट्स वगैरह कैरी करते हो, कुछ भी ऐसा पीछे रखते हो सामान जिससे कि आपकी पीछे की डिक्की गंदी होती है, तो इसको निकालो, अपना साफ कर दो, तो ये एक बढ़िया चीज है। थोड़ी प्रोटेक्शन रहती है वहां पर, फैब्रिक का जो चीजें होती हैं वो खराब नहीं होती है। सनशेड आते हैं इसके एक हजार पचास रुपए के। अब ये नहीं पता कि ये स्लाइड डाउन वाले हैं कि नहीं है, लेकिन ये बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी है, बिल्कुल एक एक पैसा आपका इसमें बच रहा है। सीट बेल्ट कुशन जिनको जरूरत है, जो थोड़े से हैवी हैं, ज्यादा हेल्दी हैं, उनके लिए ठीक है, तीन सौ निन्यानवे रुपए का है, कोई ज्यादा कॉस्ट नहीं है, सही है। लोगो प्रोजेक्टर लैंप बिल्कुल बेकार की चीज है, कुछ इससे नहीं होने वाला, आपको क्या नेक्सा दिखा के आपको क्या फायदा होने वाला है। चाइल्ड सीट उनतीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए की है। चाइल्ड सीट का भैया देखो बाहर पता कर लेना, बहुत अच्छी अच्छी कंपनी की अच्छी अच्छी क्वालिटी की सीट्स आती हैं, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको बाहर से ज्यादा अच्छी डील मिलती है यहाँ मिलती है। उसके बाद में बहुत सारे सीट कवर्स हैं, नौ हजार, नौ हजार, आठ हजार ऐसी रेंज है, तो देख लेना यार, सीट कवर अच्छे होते हैं मारुति के, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि ये लेदर है, शायद लेदर मिक्स पीयू जो आता है मटेरियल ये वो है, तो आप देख लेना अगर बाहर से चार पांच हजार में यही सेम क्वालिटी मिल पा रही है तो वो ज्यादा बेहतर डील है। हालांकि कंपनी के सीट कवर बहुत अच्छी क्वालिटी के होते हैं। उसके बाद में बात कर लेते हैं कुछ अदर ACCESSORIES की जो कि आपकी आ जाती हैं आपकी, जैसे कि नेक कुशन हो गया, हार्ड बॉक्स ट्रंक हो गया, नेक्सा कंफर्ट कलेक्शन हो गया, ऑर्गेनिक परफ्यूम हो गया, रियर मोबाइल होल्डर हो गया, टिश्यू बॉक्स हो गया, two in one vacuum cleaner. ये सारी चीजें ना ऐसी हैं कि जो आप कंपनी से लो या फिर आप बाहर से लो तो आपको ज्यादा अच्छी डील मिल जाएगी। इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है, जैसे वैक्यूम क्लीनर है चौबीस सौ निन्यानवे का है, वो शायद बाहर से ज्यादा अच्छे से आपको मिल जाएगा। आपको कंपनी से भी ले सकते हो आप, अगर अवेलेबिलिटी होती है तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। फिर आ जाते हैं आपके भैया आपके सिग्मा वेरिएंट अगर आपने लिया है गाड़ी का बेस मॉडल तो आपके टच स्क्रीन वाले म्यूज़िक सिस्टम, पायनियर का हो गया, सोनी का हो गया, अलग अलग आ रहे हैं ये अट्ठारह हज़ार, छब्बीस हज़ार, चौबीस हज़ार। मेरे को तो यार सही लग रहे हैं, जैसे सोनी का ये वेबलिंक वाला दिखा रहा है अट्ठारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपए का, मेरे को सही लगा, ठीक है। इसमें स्पीकर लगवा लो, चौबीस सौ, पच्चीस सौ रुपए के स्पीकर हैं, तो ये चीजें मेरे को बढ़िया लग रही हैं। ये थोड़ा वैल्यू फॉर मनी मेरे को लग रहा है। सिग्मा लेके अपना एक म्यूज़िक सिस्टम टच वाला लगवाओ। अब पायनियर का देखो बारह हज़ार पाँच सौ रुपए का है, कंपनी फिट करके देगी, वारंटी वॉइड नहीं होगी, बहुत बढ़िया चीजें, और क्या चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो ये सारी चीजें थी जो मुझे आपसे बतानी थी, कौन सी चीज क्या है मैंने अपने पर्सपेक्टिव से बताई है। हो सकता है आपका मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो अलग हो, बस मैंने आपको एक हेल्प करने के लिए एक वीडियो बनाई है। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है, कुछ भी कुछ मन में डाउट हो कमेंट्स में मेंशन कर देना, I try to answer that. Take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।